बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले लेक्चर में हमने परचेजिंग पावर पैरिटी थ्योरी के कॉन्टेक्स्ट में दो फैक्टर्स को डिस्कस किया कि वो कैसे एक्सचेंज रेट को लॉन्ग रन में इफेक्ट करते हैं, जिनमें एक था रिलेटिव प्राइस लेवल और दूसरा था ट्रेड बैरियर्स। इस लेक्चर में हम दो और फैक्टर्स को डिस्कस करेंगे, जिनमें एक है preferences for domestic versus foreign goods और दूसरा है प्रोडक्टिविटी। अब ये जो preferences for domestic versus foreign goods है, तो इशू ये है कि जिस गुड की या जिस कंट्री की गुड्स की या सर्विसेज की प्रेफरेंसेस कंज्यूमर्स की बढ़ जाती हैं कि वो फलां मुल्क की चीज़ें यूज़ करेंगे, उस मुल्क की गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड बढ़ जाएगी। जब डिमांड बढ़ेगी तो उस मुल्क की एक्सपोर्ट्स बढ़ जाएंगी, उसका फॉरेन एक्सचेंज ज़्यादा आएगा और उसकी करेंसी जो है वो अप्रिसिएट हो जाएगी। जैसे अगर पाकिस्तान के लोग जापानीज ऑटोमोबाइल्स की जो है या जापानीज कार्स की उनका जो परचेजिंग है वो ज़्यादा कर दें और उसकी प्रेफरेंसेस जो हैं पाकिस्तान में वो जापानीज कार के लिए ज़्यादा हों, तो जापान की कार्स पाकिस्तान में ज़्यादा सेल होंगी और पाकिस्तान का फॉरेन एक्सचेंज जो है वो जापान में शिफ्ट होता रहेगा, तो पाकिस्तान की करेंसी जापान के मुकाबले में डिप्रिसिएट हो जाएगी। जबकि दूसरी तरफ यह है कि अगर जापानीज जो हैं वो पाकिस्तानी राइस की का टेस्ट डेवलप करें और ओवर टाइम जो है वो पाकिस्तान से राइस ज़्यादा इंपोर्ट करने लग जाएं जापानीज, तो उसकी वजह से पाकिस्तान फॉरेन एक्सचेंज अर्न करेगा और उस अर्निंग के नतीजे में पाकिस्तान की करेंसी अप्रिसिएट होना शुरू हो जाएगी जापानीज करेंसी के मुकाबले में। इसका मतलब यह है कि ये राइस तो एक एग्जाम्पल थी, ओवरऑल जब एक कंट्री की प्रोडक्ट्स के बारे में जो ज़्यादातर दुनिया के कंज्यूमर्स हैं उनका टेस्ट डेवलप होता है, उनकी प्रेफरेंसेस बिल्ड होती हैं, तो उस केस में उस कंट्री की करेंसी अप्रिसिएट होना शुरू हो जाती है। और जब एक कंट्री के लोग दूसरे कंट्री की चीज़ें ज़्यादा पसंद करना शुरू कर दें तो फिर उस कंट्री की करेंसी डिप्रिसिएट होना शुरू हो जाती है। फोर्थ इशू जो है वो प्रोडक्टिविटी है। प्रोडक्टिविटी से सिंपल मुराद ये होती है कि जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं या इनपुट्स हैं जिनसे आउटपुट प्रोड्यूस होती है, तो प्रोडक्टिविटी ज्यादा होने का मतलब यह है कि गिवन इनपुट्स के साथ आउटपुट ज्यादा हो गई है। अब उसकी कई रीजंस हो सकती हैं, टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो गई है, लोग ज्यादा एजुकेटेड हो गए हैं, उनका ह्यूमन कैपिटल बेहतर हो गया। तो किसी भी रीजन से अगर किसी कंट्री की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाए तो, और ये प्रोडक्टिविटी के लिए जरूरी है कि दूसरे कंट्री के मुकाबले में ज्यादा हो। हम जितने भी फैक्टर्स डिस्कस करेंगे ओपन इकोनॉमी में वो सारे के सारे रिलेटिव कॉन्टेक्स्ट में हैं, यानी कि अगर पूरी दुनिया में प्रोडक्टिविटी इंप्रूव हो जाए तो फिर तो इससे किसी कंट्री की करेंसी पे फर्क नहीं पड़ेगा। करेंसी की वैल्यू पे फर्क तब पड़ता है जब रिलेटिव सेंस में प्रोडक्टिविटी या कोई भी फैक्टर चेंज हो जाए। तो जिस कंट्री की प्रोडक्टिविटी रिलेटिव टर्म में यानी कि बाकी मुल्कों के मुकाबले में ज्यादा इंक्रीज हो जाए तो जब भी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती है वो मोस्टली ट्रेडेबल सेक्टर में होती है, यानी कि जो दुनिया में चीजें ट्रेड होती हैं वहां प्रोडक्टिविटी हायर होती है और जो नॉन ट्रेडेबल सेक्टर होता है उसकी प्रोडक्टिविटी लो होती है। और प्रोडक्टिविटी का मतलब होता है गिवन रिसोर्सेज के साथ प्रोडक्शन बढ़ना, तो उससे प्राइसेस गिर जाती हैं। तो अगर जो ट्रेडेबल सेक्टर है उसमें प्रोडक्टिविटी ज्यादा इंक्रीज हो किसी कंट्री की, तो इसका मतलब है ट्रेडेबल सेक्टर में गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइसेस गिर जाएंगी। अब जितनी प्राइसेस गिरेंगी उतनी उस मुल्क की गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड दुनिया में बढ़ जाएगी। तो इसका मतलब है इस कंट्री की एक्सपोर्ट्स बढ़ जाएंगी प्रोडक्टिविटी इंप्रूव होने से। जब एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगी तो ये कंट्री फॉरेन एक्सचेंज अर्न करेगा और उसके नतीजे में इसकी करेंसी जो है वो एप्रिसिएट होना शुरू हो जाएगी। तो नेट रिजल्ट ये होगा कि जिस कंट्री की प्रोडक्टिविटी बढ़ती है और स्पेशली ट्रेडेबल सेक्टर के अंदर बढ़ती है, उस कंट्री की जो करेंसी है वो स्ट्रांग हो जाती है, एप्रिसिएट हो जाती है। अब ये जो चार फैक्टर्स हमने दो लेक्चर्स के अंदर डिस्कस किए, इसको फाइनली मैं समराइज कर देता हूं इस टेबल के अंदर। इस टेबल के मुताबिक हमारे चार ऐसे फैक्टर्स हैं जो लॉन्ग रन में एक्सचेंज रेट को इफेक्ट करते हैं, जिनमें पहला डोमेस्टिक प्राइस लेवल है। तो अगर डोमेस्टिक प्राइस लेवल इंक्रीज हो जाए तो जो एक्सचेंज रेट है वो डिक्रीज होता है, और एक्सचेंज रेट डिक्रीज होने का मतलब यह है कि जिस कंट्री में डोमेस्टिक प्राइस लेवल इंक्रीज हुआ है उसकी करेंसी डिप्रिसिएट हो गई है। दूसरा है ट्रेड बैरियर्स। जो कंट्री अपनी ट्रेड के ऊपर बैरियर्स इंपोज करता है, रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करता है, हर्डल्स क्रिएट करता है, उस कंट्री की करेंसी एप्रिसिएट हो जाती है, यानी कि एक्सचेंज रेट इंक्रीज हो जाता है। जिस कंट्री के लिए इंपोर्ट डिमांड बढ़ जाए, जिस कंट्री में, उस कंट्री के अंदर यानी कि उसके रेजिडेंट्स की प्रेफरेंसेस फॉरेन गुड्स के लिए ज्यादा हो जाएं और उसकी इंपोर्ट्स बढ़ जाएं, तो नतीजा ये होता है कि उसकी करेंसी डिप्रिसिएट होती है, यानी कि एक्सचेंज रेट डिक्रीज हो जाता है। और जिस कंट्री की गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड फॉरेनर्स करना शुरू हो जाएं, तो फिर क्या होता है, प्रेफरेंसेस अगर फॉरेन जो रेजिडेंट्स हैं, जो फॉरेन कंज्यूमर्स हैं, उनका टेस्ट डेवलप हो जाए किसी कंट्री की प्रोडक्ट्स के लिए, चाहे उसकी क्वालिटी का रीजन है या कोई भी और रीजन है, उसकी प्राइस भी एक रीजन हो सकती है, तो फिर नतीजा ये होता है कि एक्सपोर्ट्स बढ़ती हैं और एक्सपोर्ट्स बढ़ने के नतीजे में उस कंट्री की करेंसी एप्रिसिएट होती है। और फाइनली जो प्रोडक्टिविटी है, जब किसी कंट्री की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती है और स्पेशली ट्रेडेबल सेक्टर में इंक्रीज होती है, तो प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होने से उस कंट्री की गुड्स एंड सर्विसेज सस्ती हो जाती हैं, जो बैरूनी दुनिया ज़्यादा खरीदती है, और नतीजा ये होता है कि उस कंट्री की जो करेंसी की वैल्यू है वो स्ट्रांग हो जाती है और एक्सचेंज रेट इंक्रीज हो जाता है। Thank you.